जैसा कि थंबनेल को देख करके आप जान चुके हैं कि मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि mppsc के द्वारा स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन 2020 और स्टेट फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन 2020 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो इसके बारे में कंप्लीट जानकारी दूंगा कि इसका ऑनलाइन आवेदन कब से कब तक लिया जाएगा, इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, इसका एग्जामिनेशन फीस क्या होगा, इसका एग्जाम कब होगा, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी दूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि जितने भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आप आसानी से मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना होगा। नीचे आएंगे तो यहाँ पर दो लिंक मिल जाएगी। पहली लिंक है recruitment advertisement for state service examination 2020 और दूसरी लिंक है स्टेट फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन 2020। तो यहाँ पर मैं स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन और स्टेट फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन दोनों का नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेता हूँ, इसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है, मैंने ओपन कर लिया है। यह है राज्य सेवा परीक्षा 2020 यानी कि स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन 2020 का। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 10 फरवरी 2021 है। राज्य सेवा परीक्षा 2020 प्रारंभिक परीक्षा दिनांक 11 अप्रैल 2021 दिन रविवार को होगा। प्रथम प्रश्न पत्र सामान्य अध्ययन होगा प्रातः 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक। द्वितीय प्रश्न पत्र सामान्य अभिरुचि परीक्षण का होगा अपराह्न 2:15 से 4:15 बजे तक। यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण निर्देश दिया हुआ है, इसको आप देख लेंगे। और नीचे यहाँ पर दिया हुआ है कि आप ऑनलाइन आवेदन 11 जनवरी 2021 को दोपहर 12 बजे से दिनांक 10 फरवरी 2021 रात्रि 12 बजे तक कर सकते हैं। यहाँ पर ऑफिशियल साइट दिया हुआ है कि किस साइट से आप आवेदन कर सकते हैं। इसके नीचे पात्रता दिया हुआ है, राज्य सेवा परीक्षा 2020 हेतु सभी स्नातक उत्तीर्ण अथवा स्नातक के अंतिम वर्ष में अध्ययनरत अभ्यर्थी पात्र हैं। साथ में रोजगार कार्यालय में पंजीयन अभ्यर्थियों का मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है। इसके नीचे यहाँ पर पद नाम दिया हुआ है, कुल रिक्तियां दिया हुआ है और वेतनमान यहाँ पर दिया हुआ है। आप वीडियो को पॉज करके आसानी से देख सकते हैं किस पद के लिए कितना सैलरी रहेगा और कितने पोस्ट अवेलेबल है। नीचे प्रारंभिक परीक्षा के प्रस्तावित शहर दिया हुआ है, तो 52 शहरों में ये एग्जामिनेशन होगा। आप यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं। इसके नीचे आयु सीमा यहाँ पर दिया हुआ है, गैर वर्दीधारी पदों हेतु 21 वर्ष की आयु पूर्ण कर ली हो किंतु 40 वर्ष की आयु पूर्ण न की हो। वर्दीधारी पदों हेतु 21 वर्ष की आयु पूर्ण कर ली हो किंतु 33 वर्ष की आयु पूर्ण न की हो। आयु संगणना तिथि 1/1/2021 है। शारीरिक मापदंड यहाँ पर दिया हुआ है, पुरुष के लिए ऊंचाई एक सौ अड़सठ, महिलाओं के लिए 155 सेंटीमीटर और पुरुषों के लिए सीने का घेरा बगैर फुलाए चौरासी सेंटीमीटर, पूर्णतः फुलाने पर नवासी सेंटीमीटर होना चाहिए। महिलाओं के लिए सीने का माप अपेक्षित नहीं है। इसके नीचे आवेदन एवं परीक्षा शुल्क दिया हुआ है, जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, S T, S C, O B C या पी डब्ल्यू डी, उनके लिए दो सौ पचास रुपये। शेष सभी श्रेणी और मध्य प्रदेश से बाहर के निवासी के लिए जो यहाँ पर शुल्क है वो पाँच सौ रुपये, साथ में आपको अतिरिक्त पोर्टल शुल्क चालीस रुपये देना होगा। अब हम आपको स्टेट फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन 2020 का भी नोटिफिकेशन दिखा देते हैं। ये नोटिफिकेशन राज्य वन सेवा परीक्षा 2020 की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि है 10 फरवरी 2021। इसके नीचे यहाँ पर पद नाम और कुल पद दिया हुआ है, रिक्तियों की वर्गवार संख्या दिया हुआ है, जैसे कि सहायक वन संरक्षक के छह पद हैं, वन क्षेत्रपाल के 105 पद हैं। इसके नीचे यहाँ पर दिया हुआ है पद का नाम सहायक वन संरक्षक, विभाग का नाम मध्य प्रदेश शासन वन विभाग और श्रेणी है राजपत्रित द्वितीय श्रेणी, पद स्थिति स्थायी है। इसका वेतनमान है छप्पन हजार सौ रुपये से लेकर के एक लाख सतहत्तर हजार पाँच सौ रुपये। यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता है, अभ्यर्थी किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से निम्न विषयों में से कम से कम एक विषय के साथ विज्ञान अथवा इंजीनियरिंग में स्नातक या समकक्ष होना चाहिए। प्राकृतिक विज्ञान, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, वनस्पति शास्त्र, प्राणी शास्त्र, गणित, सांख्यिकी, भूविज्ञान, कृषि, पर्यावरण विज्ञान, वानिकी, उद्यानिकी, पशु चिकित्सा विज्ञान, veterinary science, computer application science, engineering, कृषि रसायन, civil, computer, electric, electronics, mechanic में स्नातक उपाधि धारण करता हो या समतुल्य विदेशी अर्हता धारण करता हो, परंतु विशुद्ध गणित या सांख्यिकी के साथ स्नातक की दशा में उसने हायर सेकेंडरी मैट्रिकुलेशन या समतुल्य परीक्षा में निम्नलिखित विषयों में से कोई एक विषय लिया हो, जैसे कि जीव विज्ञान, भौतिक शास्त्र या फिर रसायन शास्त्र। प्रशिक्षण यहाँ पर दिया गया है, इसको आप देख लेंगे आसानी से। शारीरिक मापदंड एवं क्षमता परीक्षण यहाँ पर दिया गया है। इसके नीचे वन क्षेत्रपाल का यहाँ पर दिया हुआ है। सैलरी है छत्तीस हजार दो सौ से लेकर के एक लाख चौदह हजार आठ सौ रुपये पर मंथ। शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख लेंगे। प्रशिक्षण अठारह माह की प्रशिक्षण अवधि होगी। प्रशिक्षण भारतवर्ष में किसी भी वन क्षेत्रपाल महाविद्यालय में प्राप्त करना होगा। नीचे शारीरिक मापदंड दिया हुआ है। ऊंचाई अनारक्षित अनुसूचित जाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तिरसठ सेंटीमीटर, पुरुष के लिए, महिला के लिए 150 सेंटीमीटर और अनुसूचित जनजाति पुरुष के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर, महिला के लिए 145 सेंटीमीटर। सीने की परिधि उन्यासी सेंटीमीटर, महिलाओं के लिए चौहत्तर सेंटीमीटर। न्यूनतम फुलाव होगा पाँच सेंटीमीटर का, पूर्ण विस्तारित फुलाव चौरासी सेंटीमीटर का होगा पुरुषों के लिए। महिलाओं के लिए न्यूनतम विस्तार पाँच सेंटीमीटर और पूर्ण विस्तारित यहाँ पर उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए। शारीरिक क्षमता परीक्षण चार घंटे पैदल चलना होगा पुरुषों के लिए 25 किलोमीटर, महिलाओं के लिए सहायक वन संरक्षक हेतु चौदह किलोमीटर और वन क्षेत्रपाल हेतु सोलह किलोमीटर चलना होगा। इसके नीचे आयु सीमा दिया हुआ है, नीचे आवेदन एवं परीक्षा शुल्क दिया हुआ है। मध्य प्रदेश के मूल निवासी S T S C O B C P W D के लिए दो सौ पचास रुपये प्लस पोर्टल शुल्क चालीस रुपये। शेष सभी श्रेणी एवं मध्य प्रदेश से बाहर के निवासी अभ्यर्थियों के लिए आवेदन एवं परीक्षा शुल्क पाँच सौ प्लस चालीस रुपये पोर्टल शुल्क देय होगा। तो ये था जो mppsc के द्वारा स्टेट फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन और स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इसके बारे में मैं कंप्लीट जानकारी दे दिया हूँ। अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रश्न या कोई भी कंफ्यूजन है तो आप नीचे comment के थ्रू पूछ सकते हैं, इसका reply as soon as possible दिया जाएगा। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि जितने भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thanks for watching this video.